बॉलिवुड से आई बड़ी खुश खबरी बॉलिवुड एक्ट्रेस आलिया भट ने आज यानी 6 नवंबर को एक बेबी गर्ल को जन्म दिया है फैन्स से लेकर सेलेब्स तक आलिया रडबीर को पैरंट्स बनने की शुब कामनाई दे रहे हैं आलिया रविवार सुबए ही मुंबई के एचन रिलाइंस हॉस्पिटल में एडमिट हुई थी मुंबई के गोरे गाउं इलाके में मौजूद इसी अस्पताल में कपूर फैमली के नए मेंबर ने आखे खोली सोशल मीडिया पर आलिया ने बेबी के आने की ओफिशल एनाउस्मेंट की आलिया ने अपनी पोस्ट में लिखा हमारी जिंदगी की बेस्ट न्यूस आ गई है हमारा बेबी इस दुनिया में आ गया है और वो कमाल की लड़की है इस खोशी को जाहिर करना मश्किल है हमें ब्लेस्ट पैरेंट्स बन गए है प्यार, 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 आलिया और रणबीर रणबीर की बेहन व्रधिमा कपूर ने सोशल मीडिया पर आलिया रणबीर की फोटो शेयर कर लिखा आज मैं सबसे ज्यादा खुश हूँ सबसे प्यारी बेबी गर्ड के सबसे प्राउड पैरेंट्स बुआ उसे पहले से ही प्यार करती है रणबीर कपूर रविबार सुबह आलिया को लेकर अस्पताल पहुचे थे ये वही अस्पताल है जहां रिशी कपूर भरती थे और उन्होंने आखरी सासे ली थी पहले कहा जा रहा था कि आलिया नवंबर के आखरी या दिसंबर की शुरुवात में बच्चे को जन्द देंगी इस गोद भराय की कई फोटोज आलिया ने खुद सोशल मीडिया पर शेयर की थी 27 जून को आलिया ने प्रेगनेंसी की एनाउसमेंट की थी आलिया ने हॉस्पिटल की फोटो शेयर कर दिखा था हमारा बेबी जल्द आ रहा है फोटो में वो अल्ट्रा साउंड करवाती नजर आ रही थी जिसमें उनके पती रणबीर भी साथ नजर आ रहे थे रणबीर और आलिया की बात करें तो दोनों आखरी बार फिल्म प्रम्हास्त्र में साथ साथ नजर आये थे रणबीर और आलिया ने इसी साल 14 अप्रेल को परिवार और कुछ खास दोस्तों की मौजूदगी में शादी की थी 2017 में फिल्म प्रमास्तर के सेट पर दोनों की पहली मुलाकात हुई थी फिर उसके बाद कपल ने एक दूसरे को डेट करना शुरू कर दिया था एक दूसरे को 5 साल तक डेट करने के बाद उन्होंने इस साल शादी कर ली हमारी तरब से भी आलिया रणबीर को पैरेंट्स बनने की बहुत-बहुत बधाई